हेलो दोस्तों, welcome to Shiksha Yantra. Shiksha Yantra YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मैं मनोज राघव आपके लिए लेकर आया हूं टेंथ क्लास का टॉपिक आज। दोस्तों, जैसा कि आपको हमारा विजन पता है कि हम चाहते हैं कि क्वालिटी एजुकेशन और फ्री एजुकेशन आपको इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से हम लोग डिलीवर करें और आप अपनी स्टडीज़ को और बेहतर तरीके से एंजॉय कर पाए। तो इसी ऑब्जेक्टिव के साथ में हम लोग इस बार कवर करेंगे टेंथ क्लास के सभी टॉपिक्स को जो NCERT और cbse के अंडर में जो सिलेबस कवर होता है उसको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मेरे साथ बने रहिएगा और अपनी एनर्जी भी लगाइएगा चीज़ों को समझने में और याद करने में। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है chemical reactions and equation. ये साइंस का टेंथ क्लास साइंस में Chemistry का चैप्टर वन है और यूजुअली वैसे भी चैप्टर नंबर वन है। हम ये पहला पढ़ेंगे और बेटा मेरी कोशिश रहेगी कि मैं हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों मीडियम्स के बच्चों को एक साथ पढ़ाता रहूं। तो देखिए बेटा, ये जो चैप्टर है chemical reactions and equation, इसको हम लोग बोल देते हैं रासायनिक समीकरण और अभिक्रियाएं। ठीक है, तो रासायनिक समीकरण और अभिक्रियाओं में सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन लेते हैं। आप यहाँ पर स्क्रीन पर एक चीज ऑब्जर्व कर रहे हैं, देख रहे हैं इंट्रोडक्शन में आप देख रहे हैं कि ये मिल्क है और ये दूध जो है, इस दूध को कन्वर्ट किया गया है यहाँ दही में। दूध दही में कन्वर्ट हुआ है और नीचे एक लाइन लिखी है, अगर आप उस लाइन को ध्यान से देखें तो आप यहां देखेंगे तो milk is left at room temperature during summers. गर्मी में जब दूध को छोड़ देते हैं तो वो दही में कन्वर्ट हो जाता है। मिल्क कन्वर्ट हो चुका है कर्ड में। आगे अगर आप देखेंगे तो ये आयरन तवा की दो स्टेजेस हैं, एक फ्रेश स्टेज है, दूसरा जिसके ऊपर में जंग लगा हुआ है। इस तरह के ऑब्जर्वेशंस और भी बहुत सारे मेरे पास अवेलेबल हैं। आप यहाँ देखेंगे ग्रेप्स हैं, इनको फर्मेंट किया गया है। फर्मेंट का मतलब होता है किण्वन, एक विधि होती है जिस विधि में इनको वाइन इन सब चीज़ों में अलग अल्कोहलिक ड्रिंक्स में कन्वर्ट किया गया है। उसके बाद में आप और चीज़ देखें तो यहाँ पर सब्जी का पकना, ठीक है, और भी हमारे पास में ऑप्शंस हैं। फूड को जब हम अपनी बॉडी के अंदर में इन, इनटेक करते हैं तो उसके बाद उसका जो प्रोसेस होता है डाइजेशन जिसे हम कहते हैं, या फिर हमने रेस्पायर किया, सांस ली, सांस लेने में हम सांस को छोड़ रहे हैं, ले रहे हैं। ये एक्टिविटीज जो मैं फटाफट फटाफट आपको करा रहा हूं, आप इन सब चीजों में क्या ऑब्जर्व करेंगे वो देखिए। In all the above situations, ये जो सिचुएशन आपको यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रही है, in all the above situations the nature and the identity of the initial substance have somewhat changed. आप इन सभी में देखेंगे दूध का दही बनना, लोहे का जो तवा था उस पर जंग का लगना, ग्रेप्स जो इनिशियल स्टेज हो गई यानी प्रारंभिक जो स्थिति हो गई और जो उसकी दूसरी स्थिति थी, उन सब में क्या हुआ है, कुछ ना कुछ बदलाव आया है।
ये जो बदलाव आया है इसको हम बोलते हैं केमिकल चेंज, ठीक है ना। यहां पर भी स्टेटमेंट में मैंने वही दिया है आपको कि जो सिचुएशंस है, जो नेचर है, वो क्या हुआ है, आइडेंटिटी जो है वो इनिशियल सब्सटेंस की चेंज होकर कुछ ना कुछ नया सब्सटेंस बनाने की कोशिश की गई है। और जब ऐसा होता है तो हम इसको क्या बोलते हैं, केमिकल चेंज, रासायनिक परिवर्तन। Whenever a chemical change occurs, we can say that chemical reaction has taken place. जहां जहां पर क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन होता है, इसका मतलब वहां पर क्या हुई है, रासायनिक अभिक्रिया हुई है। चीजें समझ में आ रही है? रसायन किसे कहा जा रहा है, केमिकल्स को। वो क्या कर रहे हैं, अपने पहले नेचर को बदल रहे हैं और दूसरे नेचर में आ रहे हैं। पहले नेचर को बदलकर दूसरे नेचर में आना, ये जो प्रोसेस है, प्रक्रम है, इस प्रक्रम को हम क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, केमिकल चेंज बोलते हैं। और जब केमिकल चेंज होता है तो वो पूरी विधि क्या कहलाती है, केमिकल रिएक्शन कहलाती है। केमिकल चेंज, केमिकल रिएक्शन। जहां चेंज होगा वहां रिएक्शन हो रहा है, जहां चेंज हो रहा है वहां रिएक्शन हो रहा है, ध्यान रखेंगे। अब केमिकल रिएक्शन समझ में आ गया कि जब कभी भी नेचर चेंज होता है तो रिएक्शन चेंज, रिएक्शन होती है। आगे और चीजों को देखते हैं, एक एक्टिविटी कर लेते हैं। इस एक्टिविटी में आप लोगों को क्या करना है, एक्टिविटी को जल्दी जल्दी देखते हैं। इस एक्टिविटी को सबसे पहले कॉटन को आप ध्यान रखेंगे, सावधानी आप देखेंगे कि स्टूडेंट को आई प्रोटेक्शन लेनी है, आंखों पर ग्लासेस का यूज करना है और यहाँ पर टीचर के असिस्टेंस में इस चीज को करना है। अब एक्टिविटी क्या है, एक्टिविटी अगर आप देखेंगे तो आपने क्या करना है, एक मैग्नीशियम रिबन को जो कम से कम दो सेंटीमीटर का है उसको आप क्या कर लेंगे, क्लीन कर लेंगे, साफ कर लेंगे, रब कर लेंगे सैंड पेपर से। क्यों करेंगे वो कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएं। आगे आते हैं, उसके बाद में हम लोगों ने क्या किया, मैग्नीशियम के फीते रिबन को जब किया तो hold it with a pair of tongs, या टोंग्स किसको बोला जाता है अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं, ये जो कैंचीनुमा जो हथियार है यहां पर इसको क्या बोल दिया गया है, टोंग्स बोल दिया गया है, ठीक है ना, टेक्निकल लैंग्वेज में। और उसके बाद में मैंने क्या बोला, burn it using a spirit lamp और अ बर्नर। आप कैसे भी करके जलाओ उसे, चाहे आप स्पिरिट लैम्प से जलाओ, चाहे आप इसे बर्नर से जलाओ, किसी और टेक्नोलॉजी से जलाओ, आपको जलाना है। जलाने के बाद में इसने बोला कलेक्ट द ऐश, जो राख है उसको आप वॉच ग्लास, जो वॉच ग्लास है, ठीक है ना, यानी एक तरह से तस्तरी, मतलब हम कह सकते हैं कांच की जो प्लेट होती है उसके अंदर में आप उसको इकट्ठा करें। वॉच इसलिए बोला गया कि आप हर एंगल से उसको देख सके, विजुअलाइज हो, ट्रांसपेरेंट हो। तो यहां पर आपने क्या करना है, दो चीजें, मैग्नीशियम का फीता लिया और मैग्नीशियम फीते को आपने जलाना है और जलाने के बाद में जो राख आएगी उस राख को आपने कहां करना है, एक वॉच ग्लास के अंदर कलेक्ट करना है। अब क्या होगा बच्चों, देखेंगे जैसे कि यहां पर आपको दिखाएगा इमेज में, अब ये मैग्नीशियम का फीता हो गया और इसने क्या करा, ये बर्नर हो गया और अब इसने क्या किया, इसको आग यहाँ पर बंद जलाने के बाद इसको जलाया। तो जलाने के बाद में आप ऑब्जर्वेशन क्या रखेंगे, अब ऑब्जर्वेशन क्या रखेंगे वो देखते हैं, आपको क्या देखने को मिलेगा।
ये मैग्ने ऑब्जर्वेशन क्या है वो देखिए, ऑब्जर्वेशन रहेगी बच्चों यहां पर, as we observe the magnesium ribbon burns with a dazzling white flame. ये श्वेत ज्वाला के साथ में, डेजलिंग व्हाइट फ्लेम के साथ में क्या करेगा, जलेगा। कौन जलेगा, मैग्नीशियम का रिबन जलेगा, ठीक है। और आप क्या देखेंगे, डेजलिंग व्हाइट फ्लेम के साथ जला, it changes into a white powder, और ये किसमें चेंज हो गया, एक व्हाइट पाउडर में, एक सफेद पाउडर में चेंज भी हो गया। This powder is magnesium oxide, और वो क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड का है। मतलब मैग्नीशियम का फीता जलाया, मैग्नीशियम ऑक्साइड ले लिया, मैग्नीशियम का फीता जलाया, मैग्नीशियम ऑक्साइड ले लिया। ये एक्टिविटी आपको हेल्प करती है एमसीक्यूज को सॉल्व करने में। It is form due to the reaction between magnesium and oxygen. इसका मतलब साफ साफ है, आपने जब मैग्नीशियम को जलाया था तो वातावरण में उपस्थित ऑक्सीजन ने उसके साथ रिएक्शन लिया। मैग्नीशियम और ऑक्सीजन ने रिएक्शन लेने के बाद में आपको क्या बना कर दिया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना कर दिया, ठीक है। मैग्नीशियम और ऑक्सीजन के रिएक्शंस के बाद में आपके पास में दूसरी और भी रिएक्शंस है, ठीक है ना। तो जिस अगर मैं पहले वाले की बात करूं तो पहले वाले में आपको ये समझ में आया कि यहां पर क्या हो रही है, केमिकल रिएक्शन हो रही है। और केमिकल रिएक्शन क्यों हो रही है, क्योंकि यह रासायनिक परिवर्तन हो रहा है। एक जो नेचर था मैग्नीशियम का वो बदलकर क्या हुआ था, ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया था। तो यहां पर क्या हुआ है, केमिकल चेंज हुआ है। और जहां केमिकल चेंज होता है दोस्तों तो वहां पर क्या होता है, केमिकल रिएक्शन का होना, रासायनिक अभिक्रिया का होना स्वाभाविक है। अब आते हैं यहां पर आगे की तरफ, आगे स्लाइड पर अगर आप लोग देखेंगे तो यह दूसरी एक और एक्टिविटी हम परफॉर्म करते हैं, जिसमें आपने क्या करा, इस एक्टिविटी के अंदर में आप देखेंगे टेस्ट ट्यूब में हमने एक यहां पर बीकर में और टेस्ट ट्यूब में हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट सॉल्यूशंस को लिया हुआ है। यहां बोला गया पोटेशियम आयोडाइड, या पोटेशियम आयोडाइड नाम का सॉल्यूशन था। आगे आएंगे, यहां पर लेड नाइट्रेट है, पोटेशियम आयोडाइड और लेड नाइट्रेट, या पोटेशियम और आयोडीन का मिक्सचर इस सॉल्यूशन में है, और या लेड और नाइट्रेट का सॉल्यूशन यहां पर है। ये दो चीजें हो गई, या पोटेशियम आयोडाइड मिल गया, यहां टेस्ट ट्यूब में आपको क्या मिल गया, लेड नाइट्रेट मिल गया। आगे आप क्या करेंगे देखेंगे तो इसको आपने यहां से पोटेशियम आयोडाइड की कुछ मात्रा को उठाना है। आप देखेंगे प्रोसेस को यहां से आपने उठाना है, प्रेशर के थ्रू आउट आपने उठाया और उठाने के बाद इस पेपर से आपने क्या किया, इसको टेस्ट ट्यूब में डाल दिया। डालने के बाद में आप देखेंगे कलर बिल्कुल चेंज हो गया, yellow coloured precipitates of lead iodide is formed. अब यहां हुआ क्या, पोटेशियम आयोडाइड था, अगर मैं लेकर आपको समझाता हूं, Potassium iodide plus lead nitrate था, इन दोनों ने मिलकर एक रिएक्शन किया और रिएक्शन करने के बाद में क्या मिला आपको, आप यहां देखेंगे, अब मिला क्या आपको, यहां पर लेड आयोडाइड मिला, यानी ये वाला लेड, ये डी है, टी नहीं है, लेड और यहां का आयोडाइड, इन दोनों ने मिलकर एक न्यू सब्सटेंस फॉर्म किया जिसको हमने क्या बोला, लेड आयोडाइड बोला, लेड आयोडाइड बोला दोनों सब्सटेंस में। और ये भी क्या बनाए इसने, इसके भी क्या बनाए, प्रेसिपिटेट बनाए। प्रेसिपिटेट को हिंदी में हम क्या बोलते हैं, प्रेसिपिटेट को हिंदी में हम बोलते हैं अवक्षेप। ये इनसॉल्युबल से होते हैं, यानी इस रिएक्शन में दो लिक्विड थे और दोनों लिक्विड ट्रांसपेरेंट, मतलब आप ये मान लीजिए आपके पास में ट्रांसपेरेंट इमेजिनेशन के थे और दोनों को मिलाने के बाद में आपकी उम्मीदें जो थी बाय ब्रेन वो ये थी कि दोनों मिलने के बाद में क्या बनाएंगे, जो सॉल्यूशन बनेगा वो भी ट्रांसपेरेंट बनेगा। पर हुआ क्या, यहां आप स्क्रीन पर देख रहे हैं येलो कलर के इनसॉल्युबल अघुलनशील पदार्थ यहां पर बन गया और वो अघुलनशील पदार्थ नीचे क्या होगा, नीचे की तरफ जाके जम जाएगा और वो इनसॉल्युबल सब्सटेंस जो है उसको हमने यहां नाम दिया है प्रेसिपिटेट यानी अवक्षेप। इस एक्टिविटी में जो ये रिएक्शन हुई है पोटेशियम आयोडाइड और लेड नाइट्रेट को मिलने के बाद में आपका क्या बना, लेड आयोडाइड जो पीपीटी के रूप में बना है, ये जो रिएक्शन हुई है इस रिएक्शन के अंदर में भी क्या हुआ है कि मूल जो नेचर था, जो इनिशियल जो नेचर था वो बदला है और बदलने के बाद में कौन से वाले नेचर में पहुंचा है, दूसरे नेचर में पहुंचा है। यानी यहां पर भी क्या हुआ है, केमिकल चेंज हुआ है। जहां केमिकल चेंज होता है, मैंने अभी अभी आपको परिभाषा बताई क्या, जहां केमिकल चेंज होगा वहां पर केमिकल रिएक्शन होती है। यानी ये आपके पास दूसरा उदाहरण आ गया किसका, इस एक्टिविटी के अनुसार केमिकल रिएक्शन का। जहां रासायनिक चेंज होगा वहां पर बदलाव आएगा, वहां पर रासायनिक अभिक्रिया भी होगी। ठीक है बेटा, आगे आते हैं, पहले स्क्रीन को क्लियर कर लेते हैं। स्क्रीन अब देखते हैं बेटा, आगे चलते हैं। लेड आयोडाइड और ये सब चीजें थी, ठीक है। अब यहां एक और एक्टिविटी में आप देख रहे हैं, इस एक्टिविटी में क्या होगा, यहां पर भी आप उम्मीदें आपकी यही रहेंगी कि इनिशियल स्टेज चेंज होगी और नई स्टेज बनेगी और केमिकल रिएक्शन हो जाएगी। देखिए या इस कोनिकल फ्लास्क के अंदर में क्या डाला गया, इसको हम क्या बोलते हैं, जिंक ग्रैनुअल्स। जिंक को हिंदी में जस्ता भी बोला जाता है, या जिंक डाल दिया गया। जिंक के साथ में हम लोगों ने क्या करा, dilute H two S O four sulphuric अम्ल डाला। सल्फ्यूरिक अम्ल ये रहा और जिंक ये रहा, दोनों को डाला तो हुआ क्या, दोनों को मिलाने के बाद में देखेंगे क्या होगा।
डालने के बाद में कॉर्क लगा देंगे आप। कॉर्क लगाने के बाद में कॉर्क का मतलब गिट्टक लगा दिया और यहाँ से एक ही रास्ता बचेगा गैस के बाहर जाने का। आप उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पर एक गैस का उत्पादन हो रहा है H2 gas का, और एक गैस बाहर निकलेगी। एक गैस का उत्पादन हो रहा है, वो गैस बाहर निकलेगी। अब बाहर निकलने के बाद में आप क्या देखेंगे, यहाँ पर बबल्स फॉर्म हुए, इसका मतलब क्या हो रहा है, गैस निकल रही है। गैस निकल रही है, एवोल्यूशन ऑफ गैस का मतलब गैस का उत्सर्जन हो रहा है, निष्कासन हो रहा है। और यहाँ पर आपने देखा heat is given out, change of temperature, इसका टेम्परेचर भी क्या होगा, चेंज होगा, क्योंकि हीट थोड़ी सी बदलेगी। चेंज ऑफ स्टेट, यहाँ पर क्या हो रहा है, स्टेट भी बदल रही है, सॉलिड स्टेट जो थी, ठीक है ना, वो भी धीरे धीरे खत्म हो रही है। तो इससे आपको ये क्लियर हो गया, यहाँ पर जो चीजें थी इस रिएक्शन के माध्यम से आपने क्या सीखा, आपने सीखा इन तीनों एक्टिविटी में हम क्या कह सकते हैं, हम लोगों को केमिकल रिएक्शन देखने को मिल रही है। अब देखते हैं एक्टिविटीज क्या क्या रहेंगी। सबसे पहले स्टेट चेंज हो रही है, अवस्था में परिवर्तन हो रहा है। आपने देखा रिबन था, पाउडर में कन्वर्ट हुआ। आपने देखा जिंक वाले में, आपने देखा कि दूसरे वाले केस में आपने देखा प्रेसिपिटेट्स वाले में, वहां पर क्या हुआ था, दो लिक्विड थे और एक इनसॉल्युबल सब्सटेंस बन के आया। फिर आपने तीसरी बार में भी देखा स्टेट चेंज हुई, जिसमें क्या था, जिंक जो था सॉलिड था, वो भी घुलने लगा था, यानी वो भी कहीं ना कहीं क्या हो रहा था कि अपनी जो अवस्था थी, जो स्टेट था उसका सॉलिड, उसको छोड़ रहा था। तो स्टेट जब चेंज होता है, या फिर आपने एक ऑब्जर्वेशन और किया कलर में चेंज आना, सेकंड वाले इक्वेशन के अंदर में भी आपने देखा था, सेकंड वाली जो एक्टिविटी हमने की थी वहां भी आपने देखा था कि प्रेसिपिटेट जो है वो येलो कलर के बने थे। आपने और एक्टिविटी को अगर आपने और कुछ नोटिस किया हो तो गैस भी निकली थी और टेम्परेचर भी चेंज हुआ था, जैसा कि जो प्रीवियस वाली एक्टिविटी थी जहां पर जिंक को और सल्फ्यूरिक अम्ल को मिलाया गया था, वहां स्लाइड पर हमने नोटिफाई किया था कि वातावरण में यानी टेम्परेचर में भी चेंजेस आएगा। अब उसके बाद में और क्या ऑब्जर्वेशन होती है वो ध्यान देते हैं। फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट, प्रेसिपिटेट्स का बनना। ये जो ऑब्जर्वेशंस हैं जो पांचों के पांचों आपको स्क्रीन पर नजर आ रही है, ये स्क्रीन पर जो नजर आ रही है, ये पहचान होती है कि केमिकल चेंज हो रहा है। ये पहचान होती है केमिकल चेंज हो रहा है, और इन पहचान की वजह से, ये पहचान होती है केमिकल चेंज हो रहा है, और इन पहचान की वजह से हम ये आइडिया लगा पाते हैं कि एक रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। आपके पास में अच्छे खासे क्वेश्चन आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर वन आपके पास में आया कि केमिकल चेंज जहां होता है वहां रिएक्शन होती है, यस।
जहां चेंज आएगा वहां रिएक्शन होगी। चेंज की आइडेंट, चेंज जब आता है तो हमें पता कैसे लगता है? स्टेट चेंज हो जाएगी, कलर चेंज हो जाएगी, गैस निकलेगी, टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, या फिर प्रेसिपिटेट्स अवक्षेप बन जाएंगे। अगर कुछ भी इन पांचों में से कुछ भी इंडिकेशन आ रहा है, इसका मतलब केमिकल चेंज हो रहा है, और जहां केमिकल चेंज हो रहा है वहां पर क्या हो रही है? केमिकल रिएक्शन हो रही है। उम्मीद करता हूं कि आपको केमिकल रिएक्शन को, केमिकल चेंज को समझने में और ये जो रिएक्शंस होती है तो उनके आइडेंटिफिकेशन क्या होते हैं, इन सब चीजों को समझने में आपको आसानी हुई होगी। दोस्तों याद करें, लर्न करें। मैं जल्दी मिल रहा हूं आपसे नेक्स्ट मॉड्यूल में जो आपको इस चैप्टर के नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएगा। तब तक के लिए keep learning and keep practising.